सबसे पहले तालम खाने को कलेक कर ले और उसे सुखा ले बाद में उसे इस तरह से कड़ाई में डाल के जला दे और उसकी राख को कलेक्ट कर ले तालम खाने को 7-8 दिन तक धूप में सुखाना चाहिए क्लेन करके और अच्छी तरह सोख जाने के बाद इस तरह जला के उसकी इस तरह राख बनानी है हमें 650 ग्राम राख मिली है उसमें 6 गुना पानी हम डालेंगे और पुरी राद उसे भिगो के रखेंगे इस तरह अच्छी तरह मीक्स करके बिना हिलाए रखना है और सुबह में उसका उपर का पानी हमें ले लेना है और उसे अच्छी तरह 21 पर चानना है इस तरह चानने के बाद हमें एक शार जल प्राप्त हो जाएगा अब उसे हम पकाएंगे जब पक्ते पक्ते पूरा पानी जल जाए तब तक उसे पकाना है जो भी क्षार बनाने की प्रोसेस रहती है उसमें यह प्रक्रिया सैमी रहती है सबसे पहले उस वनस्पति को शुखा लो और उसे जला के उसकी राक बना देते हैं उसे 6 गुना पानी में भीगोगे रखते हैं उपर का पानी निकाल देते हैं पानी को पकाते रहते हैं जिससे हमें क्षार प्राप्त हो जाता है आप देख शक्ते हो ये पानी गाड़ा हो चुका है अब उसमें क्षार दिख रहा है इस तरह हमें क्षार पाक विदी से क्षार का पाक करना है ये जो पानी हमने रखा है उसको एक गंटा हो चुका है और हम उसे अभी भी पाक कर रहे हैं अभी भी उसमें मोश्चर हैं तो अभी हम उसे क्षार पाक करेंगे कडची से उसे बीच पीच में चलाते रहना है नहीं तो क्षार दगद होने का खतरा रहता है इस तरह से क्षार पाकविधी हमें करनी है कोकिला क्षार को आयरोधिक डॉक्टर गोल ब्लेडर स्टॉन में बहुत चाला यूज़ करते हैं जो पिता सई की स्टॉन रहती है गोल चमतकारी को उशदी है लेकिन इसे अपने आप इस्तेमाल नहीं करना चाहिए डॉक्टर की एडवाईज में ही इसे यूज़ करना चाहिए क्षार हमारा बनके अब रेडी हो चुका है उसमें कोई मोश्यल नहीं है यह आप देख सकते हो इस तरह का क्षार हमें प्राप्त ह हुआ है इस अक्षार को एर टाइंट रख ले अगर पॉसिबल है तो काच के बर्तन में उसे रखे तो सेफ रहता है